Good morning students. Hello, कैसे हो आप? पिछली वीडियोज़ में आपने अफर्मेटिव, इंट्रोगेटिव, निगेटिव और मॉडल एक्सिलरीज वगैरह का आपने पैसिव बनाना सीखा। आज हम देखेंगे कि passive of imperative sentences, imperative वाक्यों की पैसिव कैसे बनती है। Imperative वाक्य कौन से होते हैं? वह वाक्य होते हैं जिनमें कर्ता यू हमेशा छिपा रहता है और केवल वर्ब और ऑब्जेक्ट ही रहता है। जैसे go there, search the room, do it for me, bring a glass of water E T C. इस तरीके के वाक्य जो होते हैं वो Imperative sentences कहलाते हैं। It shows order, command, request, advice E T C. यह प्रदर्शित करता है या दिखाता है ऑर्डर कमांड को, निवेदन को या फिर सुझाव आदि को। To change following imperative sentences into passive voice, we follow the following formula. Imperative sentences को हम पैसिव में बदलने के लिए निम्नलिखित फार्मूला का प्रयोग करते हैं। स्टेप बाय स्टेप देखिए। इफ ऑर्डर कमांड, यदि कमांड किया जा रहा है या ऑर्डर किया जा रहा है तो उसकी पैसिव हम कैसे बनाएंगे जो कि Imperative sentence में है। फार्मूला देखिए, इसके लिए बिल्कुल इजी स्टेप में आप सीख जाएंगे कि कैसे इसको बनाना है। सबसे पहले Imperative sentence अगर ऑर्डर कमांड में है तो सबसे पहले हम पैसिव बनाते समय लेट लिखते हैं प्लस ऑब्जेक्ट, उसके बाद बी, वर्ब बी भर देते हैं, उसके बाद वर्ब का third form, third form of the verb past participle, let object plus be plus verb की थर्ड फॉर्म। बस इतना सेटिंग, सेटअप करना है आपको और आपकी पैसिव ऑर्डर कमांड की बनकी तैयार हो जाएगी। एग्जाम्पल देखिए, पहला एग्जाम्पल है leave the room, leave the room, तो इसकी पैसिव हो जाएगी लेट, जैसा कि पहले सबसे पहले लेट लिखना है तो लेट फिर the room, क्योंकि रूम यहाँ पर ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट के बाद हमको बी लिखना है, हमने यहाँ बी लगाया और फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो लीव का थर्ड फॉर्म होता है left. Let the room be left. दूसरा एग्जाम्पल देखिए, bring a glass of water, bring a glass of water, तो इसकी पैसिव हो जाएगी let a glass of water be brought.
I hope आपको समझ में आ रहा होगा। ये फार्मूला टू है। आजकल मॉडल इंग्लिश में, मॉडर्न इंग्लिश में इसको ज़्यादा तवज्जो दिया गया है, इसको ज़्यादा ये चलन में है। You are order to plus main verb की फर्स्ट फॉर्म रहेगी, सेम वही लिख देना है और सेम ऑब्जेक्ट जैसे है उसी रूप में लिख देना है। एग्जाम्पल देखिए, सर्च द रूम, कमरे की तलाशी करो, सर्च द रूम, तो इसकी पैसिव हो जाएगी। यहाँ देखिए यू आर ऑर्डर टू, आपको इतना लगा देना है, यू आर ऑर्डर्ड टू, फिर मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो आपके पास है वही लिख देना है और ऑब्जेक्ट जो आपके पास है वही लिख देना है। तो क्या हो जाएगा, you are ordered to search the room, you are ordered to search the room. अब देखिए अगर रिक्वेस्ट है, यदि रिक्वेस्ट है तो इसका फार्मूला हो जाएगा यू आर रिक्वेस्टेड टू, बिल्कुल ऐसे जैसे you are ordered to, order के लिए, रिक्वेस्ट के लिए हम यू आर रिक्वेस्टेड टू। अगर प्लीज वर्ड है तो प्लीज वर्ड को हटा के यू आर रिक्वेस्टेड टू लिखेंगे। अगर प्लीज वर्ड नहीं है, भाव के अनुसार है, तो भी हम यू आर रिक्वेस्टेड टू लिखेंगे। फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट जैसा है ज्यों का त्यों लिख देंगे। तो आइए देखते हैं एग्जाम्पल एक, प्लीज़ डू वर्क, तो इसकी पैसिव हो जाएगी you are requested to do work. Please को हटा दिया गया, you are requested to do work. अब ऐसे कोई भी है, डू इट फॉर मी, तो you are requested to do it for me. Please go there, you are requested to go there. Please make a tea, तो you are requested to make a tea. इस तरीके से आप सारे सेंटेंसेस को बना सकते हैं। यदि एडवाइज हो, सलाह दी जा रही हो, जैसे डोंट स्मोक सिगरेट, सिगरेट ना पियो, गेट अप अर्ली, जल्दी उठो, गो टू बेड अर्ली, जल्दी सो, walk your left, do exercise daily, brush your teeth, तो ये सब एडवाइजेज हैं, राय हैं, सुझाव हैं। तो जैसे हम यू आर ऑर्डर्ड टू करके बनाते हैं और रिक्वेस्ट में यू आर रिक्वेस्टेड टू करते हैं, वैसे जब एडवाइज दिया जा रहा हो, आप एडवाइस का भाव आ रहा हो, तो यू आर एडवाइज टू करके और मेन वर्ब के फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट को ज्यों का त्यों लिख देते हैं। आइए एग्जाम्पल देखते हैं। Example first, do exercise daily, प्रत्येक दिन व्यायाम करो, डू एक्सरसाइज डेली, तो इसकी पैसिव हो जाएगी you are advise to do exercise daily.
यहाँ जबकि आपको कुछ पता नहीं चल रहा, ना प्लीज़ है और ना और कुछ है, लेकिन इसमें साफ साफ पता चल रहा है कि यहाँ सुझाव है, एडवाइस है। तो हम लिखेंगे you are advise to do exercise daily. अब यू क्यों लिखा? क्योंकि ये तुम्हें ही कहा जा रहा है, यू छिपा है, समझ लीजिए कि you do exercise daily, तुम रोज़ व्यायाम करो। तो यहाँ यू जो करता होता है Imperative sentence में वो छिपा होता है और उसको हमको यहाँ दिखाना होता है। तो you are advise to do exercise daily. Don't smoke cigarette, तो you are advise to not to smoke cigarette. Don't drink wine, you are advise to not to drink wine. I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा Imperative sentences की passive कैसे बनाई जाती है। और इसके बारे में अगर आपको कुछ जानना है, पूछना है तो कमेंट ज़रूर करके बताएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you.